नमस्कार, Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। साथियों, इसके पहले के जो वीडियोस थे उसमें हमने देखा भारत निर्वाचन आयोग, फिर उसके बाद हमने राज्य निर्वाचन आयोग और साथ में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग के बारे में पढ़ा। उसके बाद हमने पढ़ा संघ लोक सेवा आयोग के बारे में, उसके बाद हमने राज्य लोक सेवा आयोग और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में देखा। अब हम जो हमारा मध्य प्रदेश का प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस है उसका जो यूनिट टेन है उसका जो पॉइंट नंबर फाइव है, चैप्टर नंबर फाइव है, अध्याय की अगर कह दें तो अध्याय पाँच जो है यूनिट टेन का पॉइंट फाइव जो है वो कहता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। आज हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे। तो आप देखें CAG, CAG controller and auditor general इसको कहा जाता है। कंट्रोलर, कंट्रोलर इंग्लिश में इसको स्पेलिंग में controller and auditor general of India, जब हम भारत के संदर्भ में बात करेंगे, क्योंकि हम भारत के संदर्भ में बात करने जा रहे हैं, इसलिए सीएजी का full form controller and auditor general of India, Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ये आप लोगों देख रहे हैं, देख रहे हैं आप। तो आइए हम पढ़ते हैं अब आज किसके बारे में डिटेल में देखेंगे, सीएजी के बारे में कि इसकी क्या संवैधानिक व्यवस्था है, इसकी क्या ऐतिहासिक पृष्ठभूमि रही, इसका क्या कार्य है, इसके संवैधानिक प्रावधान क्या हैं, इन सब के बारे में विस्तार से डिटेल में चर्चा करेंगे। आइए हम कैसे पढ़ेंगे, पढ़ने का हमारा आयाम क्या होगा, किन चीज़ों को हम कवर करेंगे, कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे, उस पे आप नज़र डालें एक बार और उसके बाद हम आगे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, इनके बारे में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे उसके बारे में देख लेते हैं। आइए कहते हैं ये संवैधानिक निकाय है। हम अभी तक जितने भी आयोग हमने पढ़ा वो संवैधानिक निकाय थे। हमने संवैधानिक निकाय की क्या व्यवस्था है, किसके तहत संवैधानिक निकाय कहा जाता है किसी आयोग को, इसके बारे में हमने चर्चा करी। अब नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संवैधानिक निकाय क्यों है, संवैधानिक निकाय क्या होता है, तो आप जानते हैं कि अनुच्छेद, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में सीएजी के बारे में बात की गई है, हमारे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में बात की गई है। और जो ये अनुच्छेद है वो 148, वो भाग पाँच, भाग पाँच, भाग पाँच जिसमें संघ की बात की गई है, उसमें अध्याय, उसमें अध्याय पाँच से जो आर्टिकल हैं 148 से एक सौ इक्यावन तक, उनमें इसका वर्णन किया गया है। तो आप ये जानते हैं कि संवैधानिक निकाय वह निकाय होते हैं जिनका हमारे भारतीय संविधान के किसी विशेष भाग या किसी विशेष अनुच्छेद में वर्णन किया गया हो। हम पढ़ेंगे क्या-क्या इसके बारे में, वो आप देखें। पृष्ठभूमि इसकी क्या रही उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। हम देखेंगे इसके परिचय के बारे में, वर्तमान में इसकी क्या संरचना है उसके बारे में, महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में देखेंगे, क्योंकि हम समझेंगे कि संविधान में कहाँ किन अनुच्छेदों के तहत इसका वर्णन है, क्या इसकी संवैधानिक व्यवस्था है। सीएजी की स्वायत्तता के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे सीएजी की कार्य व शक्तियाँ, क्योंकि कोई भी आयोग हो वो एक कार्य के लिए गठित किया जाता है, उसकी अपनी शक्तियाँ होती हैं, उनके बारे में देखेंगे। उसके बाद देखेंगे पॉइंट नंबर छः में मध्य प्रदेश महालेखाकार कार्यालय के बारे में, क्योंकि हम मध्य प्रदेश पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो हम इसके बेसिक फैक्ट भी लेके साथ में चलेंगे और समझते चलेंगे, उनके बारे में भी चर्चा कर लेंगे, क्योंकि एग्जाम में कई बार आपके मध्य प्रदेश के बारे में भी पूछ लेता है कि इसके कार्यालय कहाँ है, इसकी स्थापना कब हुई, इन सब के बारे में जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट हैं उनकी भी चर्चा कर लेंगे। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य जो हैं, जो हमारे सीएजी से संबंधित और भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उन सब के बारे में हम एक एक करके देखेंगे। तो आइए बढ़ते हैं आगे और पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए इसका जो पृष्ठभूमि, पृष्ठभूमि क्या रही, क्योंकि हमारा जो देश है उसका संविधान जो है वो आप जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। उसके पहले ऐसा कोई संवैधानिक व्यवस्था नहीं थी। तो हम इसकी पृष्ठभूमि के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर सीएजी का जो एक तरह से अपन कहें कि सीएजी कब से कार्य करना प्रारंभ किया, कैसी इसकी व्यवस्थाएं रही, किन के कार्यकाल में ऐसा हुआ, उन सब के बारे में पृष्ठभूमि के बारे में एक बार देखें कि इसकी पृष्ठभूमि क्या रही। सत्रह सौ तिहत्तर ईसीआई द्वारा लेखा एवं लेखा परीक्षा विभाग का गठन किया गया। अठारह सौ सत्तावन में लॉर्ड कैनिंग ने तीन प्रेसिडेंसी कार्य इनको सौंपे। तीन प्रेसिडेंसी उस समय हुआ करती थी, आपने पढ़ा होगा अगर इतिहास के बारे में तो आपने उस समय देखा होगा कि प्रेसिडेंसी हुआ करती थी। तो तीन प्रेसिडेंसियों का कार्य इनको सौंपा गया था। आगे इनका क्या कार्य था, किस प्रकार के काम करते हैं, वो हम चर्चा आगे करेंगे। अठारह सौ अंठावन महालेखाकार कार्यालय की स्थापना की गई। जब ऐसा लगा कि अब महालेखाकार का जो काम है वो विस्तृत है, उसको एक कार्यालय की आवश्यकता महसूस हुई तो अठारह में ऐसा किया गया। 1860 एडमंड ड्रेमंड प्रथम ऑडिटर जनरल बने। जब कार्यालय की स्थापना हुई उस समय अगर एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले प्रमुख कौन रहे, तो आप बताएंगे कि 1860 में एडमंड ड्रेमंड प्रथम ऑडिटर जनरल रहे। उसके बाद अठारह में इनका नाम परिवर्तित कर दिया गया। इसका नाम परिवर्तित करके क्या किया गया? नियंत्रक महालेखा परीक्षक। उसके बाद अठारह में नाम फिर परिवर्तित किया गया और अब किया गया भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक CAG of India, controller and auditor general of India. और भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत इनको एक वैधानिक दर्जा दे दिया गया। भारत शासन अधिनियम जब आया 1935 में, उस समय इनकी सेवा शर्तें तथा कार्यों शक्तियों का स्पष्ट विस्तार से चर्चा कर दी गई, उनका स्पष्ट कर दिया गया कि ये आपके कार्य होंगे, ये आपकी शक्तियां होंगी, इन सब के बारे में चर्चा की गई। आइए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। 26 जनवरी 1950, जैसा कि मैंने आपको बताया और आप जानते हैं कि हमारे भारत का जो संविधान है वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। उसके पहले ऐसे संवैधानिक व्यवस्था नहीं थी, एक प्रॉपर व्यवस्थित चीजें नहीं थी। उस समय अनुच्छेद जब हमारे भारत का संविधान लागू हुआ तो उसमें जो आर्टिकल नंबर 148 था उसमें भारत के राष्ट्रपति द्वारा किसकी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की गई, सीएजी की नियुक्ति की गई और ये संवैधानिक निकाय हो गया तब से, क्योंकि संविधान में इसका वर्णन कर दिया गया, इसकी संवैधानिक व्यवस्था हो गई, तो ये संवैधानिक निकाय हो गया। अब उन्नीस सौ अंठावन में जम्मू कश्मीर को सीएजी के तहत लाया गया। उसके पहले जम्मू कश्मीर का जो काम था वो सीएजी के कार्य क्षेत्र से बाहर था और उन्नीस सौ अंठावन में जम्मू कश्मीर को सीएजी के तहत लाया गया। और अब तो आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर हमारे भारत का अहम हिस्सा हो गया। आर्टिकल 370 के बारे में भी अपन बात करेंगे, जब पढ़ेंगे तो बताएंगे कि कैसे आर्टिकल 370 जानेंगे हम कि खत्म हुआ। इन सब के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। बहरहाल आइए, 1968 लेखा बोर्ड की स्थापना, लेखा बोर्ड की स्थापना।
देखें, लेखा बोर्ड की स्थापना में एक अध्यक्ष व तीन सदस्य, एक अध्यक्ष व तीन सदस्य होते थे और इनकी नियुक्ति करने का काम कौन करता है? तो वो सीएजी के द्वारा की जाती है, कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। उन्नीस सौ इकहत्तर सीएजी कर्तव्य, शक्तियां व सेवा शर्तें जो तय की जाती हैं वो अधिनियम गठित किया गया जो इनका उन्नीस सौ इकहत्तर में, उसके तहत ऐसा किया जाता। अधिनियम में सीएजी को केंद्र और राज्य सरकारों के लिए लेखांकन व लेखा परीक्षा के बारे में बात की गई है, इन दोनों को जिम्मेदारी दी गई। उन्नीस सौ छिहत्तर सीएजी की लेखा के कार्यों से मुक्त कर दिया गया और वो भी किसके तहत किया गया? तो वो सीएजी का जो अधिनियम है उन्नीस सौ इकहत्तर में संशोधन के बाद ऐसा कर दिया गया। अब आइए हम आगे बढ़ते हैं और आगे चर्चा करते हैं। परिचय, हम परिचय के बारे में बात करें कि वर्तमान में जो हमारा सीएजी है उसकी क्या संरचना है, क्या उसका परिचय है। वर्णन की अगर हम बात करें कि इसका वर्णन कहाँ पे है संविधान में, तो आप जानते हैं कि भारतीय संविधान को मैंने आपको बताया कि भाग पांच का जो अध्याय पांच है उसका जो आर्टिकल है, अध्याय पांच का आर्टिकल तीन सौ, सॉरी, आर्टिकल एक सौ अड़तालीस से कहाँ तक, एक सौ इक्यावन तक किसका वर्णन किया गया है? सीएजी का। सीएजी का वर्णन किया गया है। प्रकृति कैसी है इनकी? स्वतंत्र व संवैधानिक निकाय। आप स्वतंत्र व संवैधानिक निकाय से जानते हैं। आज ये है कि संविधान में वर्णन है इसका, किसी विशेष भाग या विशेष अनुच्छेद में स्वतंत्र है कि इसमें किसी प्रकार का बाह्य हस्तक्षेप नहीं है, किसी भी प्रकार का बाह्य हस्तक्षेप नहीं है, ये एक स्वतंत्र निकाय है, ऐसा संविधान में वर्णन है इसका। इसके प्रमुख कार्य के बारे में अगर हम बात करें तो इसका प्रमुख कार्य क्या है? संघ व राज्यों के वित्तीय प्रशासन की निगरानी करता है, चाहे केंद्र हो चाहे राज्य हो, उनकी जो वित्तीय प्रणाली है, जो वित्तीय व्यवस्था है, उनके खर्च पर्चे है, उनको निगरानी रहे, वो सही जगह खर्च हो, कहाँ खर्च हो रहे हैं, कैसे खर्च हो रहे हैं, इनकी जो भी निगरानी का काम होता है, देखरेख का काम होता है, वो कौन करता है? तो वो सीएजी करते हैं, controller auditor general of India करते हैं। सीएजी के तहत वो किया जाता है। स्थापना की अगर हम बात करें तो अठारह सौ अंठावन में इनकी स्थापना हुई है। मैंने पहले अपन ने जब पृष्ठभूमि पढ़ी उसमें देखा है। वर्तमान का क्या स्वरूप है? वर्तमान में कब से कोई बदलाव नहीं हुआ, कौन सा स्वरूप वर्तमान में काम कर रहा है? तो 26 जनवरी 1950 को जो स्वरूप था हमारे सीएजी का, वो वर्तमान में भी वही चल रहा है, वर्तमान में भी वही फॉलो किया जा रहा है। हम मुख्यालय की अगर बात करें कि मुख्यालय कहाँ है, तो मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। प्रथम प्रमुख, प्रथम प्रमुख के बारे में हमने चर्चा कर ली कि एडवर्ड ड्रेमंड, एडवर्ड ड्रेमंड जी जो थे वो प्रमुख थे और इनका कार्यकाल कब था, तो 1860 से अठारह सौ बासठ के आसपास का इनका समय था। प्रथम भारतीय की अगर बात करें कि प्रथम भारतीय कौन थे जो सीएजी बने, तो वो वी नरहरि राव जी थे जो पहले भारतीय सीएजी बने, सीएजी के प्रमुख बने और इनका कार्यकाल जो था वो था 1948 से उन्नीस सौ चौवन के आसपास का। आइए हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। वर्तमान प्रमुख की अगर हम बात करें कि वर्तमान में प्रमुख कौन है, वर्तमान में सीएजी का प्रमुख कौन है, तो प्रमुख जो वर्तमान में है वो गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं और गिरीश चंद्र मुर्मू जी जो है वो चौदहवें क्रम के हैं। वो कौन से चौदहवें क्रम के हैं और इनकी नियुक्ति कब हुई? इनकी नियुक्ति हुई 8 अगस्त 2020 के आसपास, 8 अगस्त 2020 को, और ये वर्तमान में कार्यरत हैं। अन्य की अगर बात करें कि अन्य कौन लोग इसमें काम करते हैं, तो विनोद राय, शशिकांत शर्मा, राजीव महर्षि, ये जब हम पढ़ रहे हैं तो वर्तमान में हैं। जब भी आप एग्जाम देने जाएं तो इन करंट डाटा से आप अवगत रहें और आप एग्जाम में इसलिए आपसे कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि इनमें बदलाव होता रहता है, इनमें कार्यकाल जैसे ही पूर्ण होता है नए लोग आते हैं, इसलिए आप इनसे वाकिफ रहें। अब हम देखते हैं एक महत्वपूर्ण फैक्ट के बारे में। अब तक कोई महिला प्रमुख नहीं रही, सीएजी अब तक कोई महिला नहीं रही, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बारह में डॉक्टर अंबेडकर का एक कथन था, उन्होंने ये कहा कि भारत में नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत एक सबसे महत्वपूर्ण संस्था है, इसके समान और कोई अधिकारी नहीं होगा। ये लोक वित्त का संरक्षण करने के लिए एक महत्वपूर्ण संस्था साबित होगी। और बहुत सारी संस्थाओं की उन्होंने तुलना की, चाहे उच्च न्यायालय की बात करें हम, चाहे न्यायालय की बात करें, इन सब के बारे में उन्होंने कहा। और उनका कथन ये था, अगर हम कोट करें तो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था में भारत सरकार के रक्षकों में से एक होगा, अर्थात अलग होगा, महत्वपूर्ण होगा, उनका ऐसा कहना था।
अब हम देखते हैं महत्वपूर्ण अनुच्छेद, इसकी संवैधानिक व्यवस्था क्या है, कहाँ संविधान में इसका कैसे वर्णन किया गया है, किस आर्टिकल में किस चीज़ के बारे में बात की गई है, हम एक एक करके विस्तार से समझेंगे और आगे बढ़ेंगे। महत्वपूर्ण अनुच्छेद मैंने आपको बताया कि भाग पांच आर्टिकल बावन से एक सौ इक्यावन तक में किसकी बात की गई है, संघ की बात की गई है। और संघ में इनमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, इन सब चीज़ों के बारे में बात की गई है। इनका जो चैप्टर फिफ्थ है उसमें एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन में सीएजी के बारे में चर्चा की गई है। Controller and auditor general of India, Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में चर्चा की गई है। अब हम अनुच्छेद 148 के बारे में देखते हैं। 148 क्या कहता है? 148 कहता है सीजी की, सीएजी की नियुक्ति, शपथ और सेवा शर्तें, इनके बारे में कौन बात करता है? तो इनके बारे में बात करता है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 148। अनुच्छेद 148 वन क्या कहता है कि भारत का एक सीएजी होगा। ये एक सदस्यीय निकाय है, आप याद रखें। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि सीएजी निम्नलिखित में से कैसा निकाय है, एक सदस्यीय, दो सदस्यीय, तीन सदस्यीय या चौथे में कोई अलग ऑप्शन दे दिए, तो आप याद रखें जो सीएजी है भारत का वो एक सदस्यीय निकाय है। तो भारत में सीएजी की बात कौन करता है? तो वो अनुच्छेद 148 एक बात करता है। अब अगर सीएजी होगा तो उसकी नियुक्ति, नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं, ऐसी संवैधानिक प्रक्रिया है, राष्ट्रपति जी उसको नियुक्त करते हैं। लेकिन आप याद रखें ये राष्ट्रपति जी के प्रसाद पर्यंत तक कार्य नहीं करते। इनका जो अधिनियम है उन्नीस सौ इकहत्तर, उसके तहत ये छह वर्ष या पैंसठ वर्ष का इनका कार्यकाल होता है। नियुक्त जरूर राष्ट्रपति जी करते हैं, लेकिन ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम नहीं करते। बहरहाल वो हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। आइए देखते हैं हटाने की प्रक्रिया। हटाने की अगर कार्यकाल के दौरान ही, कार्यकाल के बीच में ही इनके हटाने की आवश्यकता महसूस हो तो उसके लिए क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी वो अपन देखते हैं। तो इसमें कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के लिए प्रक्रिया अपनाई जाती है वही प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को हटाने के लिए दोनों सदनों में विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित होना चाहिए, उसी के बाद हटा सकते हैं। ऐसा सेम प्रक्रिया इनके हटाने के लिए भी जरूरी होगी। आइए हम देखते हैं अनुच्छेद 148 दो क्या कहता है। 148 दो कहता है कि शपथ होगी, क्योंकि अगर कोई अध्यक्ष बन रहा है, कोई प्रमुख बन रहा है तो वो शपथ लेगा। तो सीएजी जो शपथ लेते हैं वो राष्ट्रपति के सामने शपथ लेते हैं या राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए गए किसी भी व्यक्ति के द्वारा शपथ इनको दिलाई जाती है। तो तीसरी अनुसूची, तीसरी अनुसूची के अनुसार राष्ट्रपति जी इनको शपथ दिलाएंगे। और अनुच्छेद 148 तीन कहता है कि वेतन व सेवा शर्तें संसद द्वारा निर्धारित होंगी। कहाँ निर्धारित होंगी? तो संसद निर्धारित करेगा कि इनकी वेतन और सेवा शर्तें क्या होंगी। ये एक महत्वपूर्ण पॉइंट है कि नियुक्ति के बाद अलाभकारी परिवर्तन नहीं होगा। अलाभकारी परिवर्तन से आशय आप जानते हैं कि जब भी किसी की नियुक्ति हो रही है, जब भी प्रमुख सीएजी के प्रमुख की नियुक्ति हो रही है, उस समय चाहे वेतन भत्ते की बात हो चाहे अन्य सेवाओं की बात हो, जो उस समय तय की गई थी वही रहेंगी, उसमें कमी नहीं की जा सकती, वृद्धि हो सकती। अलाभकारी मतलब हानि नहीं पहुंचाई जाएगी, सेवा में कमी नहीं की जा जा सकती, ऐसे ही बात करता है। संसद महालेखा परीक्षक अधिनियम 1971 मैंने आपको बताया, उसमें वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान जो अधिनियम है, कौन सा अधिनियम? महालेखा परीक्षक अधिनियम 1971, उसमें यह कहा गया है कि इनका जो वेतन होगा, जो सीएजी का वेतन होगा वो कैसा होगा? सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान, सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीशों को वेतन दिया जाता है वही वेतन इनका होगा। और अभी वर्तमान में जहां तक मुझे याद है 2.5 लाख, 2.5 लाख किनकी, 2.5 लाख वेतन है किसका? हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं, और उसी के समान इनको भी वेतन दिया जाता है। तो सीएजी का वेतन कितना है? 2.5 लाख। आइए हम आगे बढ़ें और देखते हैं। अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस फोर कहता है कि सेवानिवृत्ति के बाद भारत व राज्य सरकार के अधीन ये कोई भी पद धारण नहीं करेंगे। जो सीएजी होंगे वो भारत सरकार के अंतर्गत या राज्य सरकार के अंदर अंतर्गत किसी भी पद के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस फाइव कहता है कि सीएजी का प्रशासन जो है, सीएजी का प्रशासन और नियम सीएजी की सलाह से कौन तय करता है? राष्ट्रपति जी तय करते हैं। ऐसी प्रक्रिया की बात की गई।
अब अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस सिक्स, एक सौ अड़तालीस छह, सीएजी का वेतन व व्यय, जो सीएजी में वेतन, चाहे सीएजी की वेतन भत्ते की बात करें या अन्य खर्चों की बात करें, तो वो कैसे तय होगा, कहाँ से दिया जाएगा, तो वो संचित निधि पर भारित होगा। और कहाँ की संचित निधि पर, तो भारत सरकार की संचित निधि पर भारित होता है। और संचित निधि का वर्णन संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में किया गया। पदावधि, पदावधि के बारे में हमने बात करी कि इनका जो पदावधि है वो छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होगा, चाहे कार्यकाल छह वर्ष का पहले हो जाए और चाहे आयु उम्र पैंसठ वर्ष पहले हो जाए, जो भी पहले होगा तब तक इनका कार्यकाल रहेगा। वेतन, वेतन के बारे में हमने बात करी ही कि जो अधिनियम है महालेखाकार का 1971 का, उसमें ये कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को वेतन दिया जाएगा वही वेतन सीएजी का होगा। और मैंने आपको बताया कि 2.5 लाख वर्तमान में इनके वेतन है। त्याग पत्र की अगर बात आए, इनको लगे कि हमको त्याग पत्र देना है तो वो त्याग पत्र किसको दे सकते हैं, राष्ट्रपति जी को दे सकते हैं। और इसकी भी बात कहाँ की गई है, तो महालेखाकार अधिनियम 1971 में ऐसा कहा गया है। अब हम अनुच्छेद एक सौ उनचास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमने 148 के सभी सब आर्टिकल, चाहे वन टू थ्री फोर सब फाइव तक हमने सब विस्तार से देखा। अब हम अनुच्छेद एक सौ उनचास के बारे में चर्चा करेंगे कि आखिरकार एक सौ उनचास क्या कहता है सीएजी के बारे में। तो सीएजी के कर्तव्य व शक्तियां, सीएजी के कर्तव्य व शक्तियां क्या होंगी, तो ये संसद निर्धारित करेगी, संसद द्वारा निर्धारित होंगे। और ये संसदीय अधिनियम जो है उन्नीस सौ इकहत्तर, उसके तहत ऐसा किया जाएगा, ऐसी बात की गई। अनुच्छेद 150, अनुच्छेद 150 में यह कहा गया है कि संघ और राज्यों हेतु प्रारूप, संघ और राज्यों हेतु एक प्रारूप होगा और वो सीएजी की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा तय किया जाएगा। सीएजी सलाह देंगे राष्ट्रपति जी को और तब एक प्रारूप तय होगा, चाहे वो संघ के लिए हो या राज्य के लिए हो। अब अनुच्छेद एक सौ इक्यावन जो सीएजी का है वो क्या कहता है, तो सीएजी की रिपोर्ट, सीएजी की रिपोर्ट का जो प्रतिवेदन है उसके बारे में बात करता है। तो सीएजी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के वित्तीय जो प्रबंधन है, वित्तीय प्रबंधन का काम, वित्तीय संरक्षक का काम करता है। तो ये रिपोर्ट किसको देगा, अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसको देगा, तो ये वार्षिक रिपोर्ट अपनी जो केंद्र की है वो केंद्र सरकार के अंतर्गत राष्ट्रपति जी को देते हैं और राष्ट्रपति जी उसे समय समय पर संसद के सम्मुख रखवाते हैं, प्रतिवर्ष ऐसा किया जाता है। और जो राज्य की रिपोर्ट होगी वो ये राज्यपाल को देंगे और राज्यपाल जी विधान, राज्य की जो विधानमंडल है, विधानसभा है, कई जगह विधान परिषद है, लेकिन विधानमंडल जो कि दोनों से बनता है, चाहे वो विधान परिषद हो या विधान सभा हो, वहां प्रस्तुत कराएंगे कौन? राज्यपाल। तो ये जो अपनी रिपोर्ट है, वार्षिक रिपोर्ट, वो केंद्र स्तर पर राष्ट्रपति जी को और राज्य स्तर पर राज्यपाल को देते हैं और वो प्रतिवर्ष अपने अपने पटल पर संसद और विधानमंडल में रखवाते हैं। सीएजी की स्वायत्तता, सीएजी की स्वायत्तता, इनकी स्वायत्तता कहाँ तक है, इनकी क्या स्वायत्तता है, इनकी क्या स्वतंत्रताएं हैं, उनके बारे में हम देखें तो अनुच्छेद 148 वन के तहत ही ये आप जानते हैं कि कहा गया है कि सीएजी राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। पॉइंट नंबर टू, सीएजी अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के अनुसार जो इनका कार्यकाल तय किया गया है वो छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होगा। पॉइंट नंबर थ्री, अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस वन के अनुसार यह है कि सीएजी को राष्ट्रपति द्वारा, सीएजी को राष्ट्रपति द्वारा सुप्रीम कोर्ट न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के तरीके के समान, अर्थात जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हटाने की जो प्रक्रिया होगी वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की जो प्रक्रिया होती है उसी को अपनाया जाएगा। अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस तीन कहता है कि सीएजी का वेतन अन्य सेवा शर्तें नियुक्ति के बाद उनमें अलाभकारी परिवर्तन नहीं होगा, इसके बारे में हमने चर्चा करी है। अब जो अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस चार है वो कहता है कि सीएजी अगर एक बार सीएजी के पद से सेवानिवृत्त होने पर या इस्तीफा देने पर वो किसी भी राज्य सरकार या केंद्र सरकार के अंतर्गत कोई पद धारण नहीं करेगा, उसकी योग्यता नहीं रखता, वो उसकी लिए एलिजिबल नहीं है वो। अब हम देखें अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस फाइव, लेखा विभाग में सेवारत अधिकारियों की सेवा शर्तें कौन तय करेगा? राष्ट्रपति द्वारा उससे परामर्श के बाद निर्धारित की जाएंगी, सीएजी के परामर्श के बाद ही निर्धारित की जाएंगी। पॉइंट नंबर सेवन, अनुच्छेद 148 का जो सब आर्टिकल सिक्स है वो ये कहता है कि सीएजी के व्यय, जो हमने इसके व्यय के बारे में बात करी वो कहाँ है, तो वो भारत की संचित निधि पर भारित होगा, वहीं से इनका खर्चा जो भी हो, चाहे वेतन भत्ते हो या अन्य खर्चे हों, भारत की संचित निधि पर भारित होंगे।
आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सीएजी की कार्य व शक्तियां। सीएजी की कार्य व शक्तियां क्या हैं, क्या काम करता है सीएजी और इसकी कहाँ तक शक्तियां हैं, इनकी क्या सीमाएं हैं, शक्ति कहाँ खत्म होती है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। कितनी पावर रखता है ये सीएजी, उसके बारे में देखेंगे। हालांकि सीएजी की पावर बहुत होती। भारत व राज्य की संचित निधि, चाहे भारत हो या किसी, भारत मतलब केंद्र के स्तर पर हो चाहे राज्य के स्तर पर हो, उनकी संचित निधि, उनकी आकस्मिक निधि और सार्वजनिक खातों के परीक्षण का काम कौन करता है? सीएजी करता है। सरकारी कंपनी व केंद्रीय या राज्य द्वारा पोषित, सरकारी कंपनी हो या केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा पोषित हो, उनको भी परीक्षण का काम, उन संस्थानों के भी परीक्षण का काम कौन करता है? तो सीएजी करता है। अब पॉइंट नंबर सिक्स देखें साथियों, अनुच्छेद दो सौ सेवेंटी नाइन, टू सेवन नाइन ये कहता है कि शुद्ध आय की गणना, शुद्ध आय की गणना सीएजी द्वारा प्रमाणित की जाती है। सीएजी ही बताएगा कि क्या बचत रही, क्या खर्चा हुआ। पॉइंट नंबर फोर, केंद्र सरकार व राज्य सरकारों के किसी भी विभाग के खातों के परीक्षण का काम कौन कर सकता है, किसको ये शक्ति है? तो वो सीएजी को है, वो इसकी ऑडिट कर सकता है। राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा अनुशंसित किए जाने पर किसी या अन्य प्राधिकरण के खातों का ऑडिट भी कौन कर सकता है? तो ऐसा करने का काम भी सीएजी को है। और अगर एग्जाम्पल दें कि ऐसा कब जरूरत पड़ती है, तो स्थानीय निकायों के स्तर पर ऐसा होता है। स्थानीय निकायों के स्तर पर वर्तमान में ऐसा नहीं है, वो हम आगे चर्चा करेंगे कि कब से ऐसी प्रक्रिया हुई। आइए देखते हैं अनुच्छेद 150, केंद्र और राज्यों के खाते जिस प्रारूप में रखे जाएंगे उसके संबंध में सलाह कौन देगा? राष्ट्रपति जी देंगे। इसके बारे में हमने चर्चा करी है। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन, केंद्र के खातों से संबंधित अपनी ऑडिट रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है। सीएजी ऐसा कार्य करता है, वो ऑडिट करने के बाद रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन ये कहता है कि राज्य के खातों से संबंधित रिपोर्ट, जो राज्य के खातों से संबंधित रिपोर्ट है उसको राज्यपाल को सौंपता है। और राज्यपाल कहाँ रखवाते हैं? तो विधानमंडल में अपने विधानसभा के पटल पर रखवाते हैं।
पॉइंट नंबर नाइन ये कहता है कि संसद की लोक लेखा समिति के सलाहकार के रूप में कार्य करता है। अब यहाँ आ गया संसद की लोक लेखा समिति, तो हम थोड़ा शॉर्ट में लोक लेखा समिति के बारे में चर्चा कर लेते हैं, फिर हम जब संविधान के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे उस समय चर्चा करेंगे कि आखिर लोक लेखा समिति होती क्या है। लोक लेखा समिति का भी काम इसी तरह है कि वो लोक वित्त के बारे में परिरक्षण करने का काम, ऑडिट करने का काम करती है। लोक लेखा समिति जो फैक्चुअल चीजें हैं उसमें 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 15 लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं और वो लोकसभा से होते हैं, और सात, सात जो होते हैं वो जो राज्यसभा होती है, राज्यसभा के सभापति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। इस तरह कुल मिला के 22 सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति को। और लोक लेखा समिति के जो सलाहकार के रूप में कार्य करता है वो सीएजी करता है, एक तरह से गाइड करने का काम लोक लेखा समिति के साथ होता है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में कि सीएजी से संबंधित कौन सी समिति है, तो लोक लेखा समिति है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं, तो 22 सदस्य होते हैं, 22 कुल मिला के संख्या होती है। पूछ लेता है कि किस सदन से, लोकसभा से 15 और राज्यसभा से 7 सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। ये सब फैक्चुअल चीजें थी जिनके बारे में हमने चर्चा करी। बहरहाल हम यहाँ सीएजी पढ़ रहे हैं तो देखते हैं कि संसद के लोक लेखा समिति के सलाहकार के रूप में कार्य करता है कौन, सीएजी। आइए आगे बढ़ते हैं। तो हम मध्य प्रदेश महालेखाकार कार्यालय के बारे में चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि हम मध्य प्रदेश का जो पीएससी है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो प्रशासनिक एग्जाम होने वाला है उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो हम बेसिक फैक्ट चर्चा करें, बेसिक फैक्ट के बारे में हम जानें। तो स्थापना की अगर बात करें, स्थापना की बात करें तो मई उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई। आधार क्या रहा, स्थापना का आधार क्या रहा, तो अनुच्छेद एक सौ उनचास एवं भारत के सीएजी कर्तव्य सेवा शर्तें शक्तियां का जो अधिनियम है उन्नीस सौ इकहत्तर का, उसकी धारा 10 के तहत, उसकी धारा 10 के तहत इनको ये आधार प्राप्त हुआ। किसके लिए? मध्य प्रदेश महालेखाकार स्थापना के लिए। और स्थापना मैंने आपको बताई कि उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय की अगर बात करें कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो मुख्यालय ग्वालियर में है, और जो इसका कार्यालय है, क्षेत्रीय कार्यालय अगर कहें तो वो भोपाल में है।
और जो नोडल निकाय है, जो नोडल निकाय है जिनके देखरेख में ये काम करता है, तो वो कौन है? तो सीएजी है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। और जो इसका मुख्य कार्य है, अगर महत्वपूर्ण कार्य के बारे में बात करें कि ये क्या काम करता है, तो राज्य सरकार की व्यय एवं प्राप्तियों के मासिक लेखाओं का संकलन करता है, मासिक लेखाओं के बारे में देखता है और फिर उसकी रिपोर्टिंग करता है सीएजी को। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में चर्चा करते हैं। तो पॉइंट नंबर फर्स्ट कहता है कि सीएजी संसद का सदस्य नहीं होता लेकिन भाग ले सकता है। सीएजी, भारत के सीएजी के पास ये शक्ति है, हालांकि वो संसद का सदस्य नहीं है, ना ही वो लोकसभा का सदस्य है, ना ही राज्यसभा का, लेकिन कार्रवाई में भाग ले सकता है। सीएजी के वेतन और भत्ते मैंने आपको बताया, इसके बारे में चर्चा करी है कि भारत की संचित निधि पर भारित होंगे। पॉइंट नंबर थ्री, सीएजी द्वारा की गई टिप्पणियों पर कार्रवाई की जो अंतिम जिम्मेदारी है, सीएजी जो सीएजी की द्वारा की गई जो टिप्पणियां हैं उनमें अंतिम कार्रवाई का अगर किसी को अधिकार है तो वो किसको है? तो वो संसद को दी गई है, संसद ऐसा कर सकता है। सीएजी लोक लेखा समिति के बैठक में भाग ले सकता है। लोक लेखा समिति की कभी बैठक होती है तो उसमें सीएजी भाग ले सकता है। लेखा और लेखा परीक्षा, लेखा और लेखा परीक्षक अधिनियम 2017 के अनुसार क्या हुआ है कि सीएजी स्थानीय निकायों का परीक्षण नहीं करते, ऐसी बात की गई। तो साथियों, आज हमने विस्तार से पढ़ा, समझा कि सीएजी क्या है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की क्या संवैधानिक प्रक्रिया है, क्या उसके कार्य हैं, क्या उसकी स्थिति है वर्तमान में, क्या संरचना है, इन सब के बारे में हमने चर्चा करी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इससे आपको बहुत लाभ अपनी तैयारी में मिला होगा। आप Competition Community की टीम के साथ जुड़े रहें और अपनी तैयारी को और बेहतर बनाते चलें। संघर्ष ही सफलता की एक सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है। आप संघर्ष करते रहें, मेहनत के साथ तैयारी करें और अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।